Hello friends, welcome to our channel learn for job. दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के उस प्रधानमंत्री के बारे में जो 40 साल की उम्र में देश के युवा प्रधानमंत्री बने और आधुनिक भारत की नींव रखने की दिशा में काम किया। जी हाँ दोस्तों, आपने वीडियो के थंबनेल से गेस कर लिया होगा कि हम इस वीडियो में जानेंगे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बारे में, जिनकी आज पुण्यतिथि है। तो आइए इस मौके पर हम जानते हैं कि उन्होंने पाँच साल में कौन से पाँच बड़े काम करके देश को ही बदल दिया था। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। So let's start the video. Friends, Rajiv Gandhi का पूरा नाम राजीव रत्न गांधी था। इनका जन्म 20 अगस्त 1944 को बम्बई, जो मुंबई है, वहां पर हुआ था। ये राजनीति में आने से पहले एयरलाइन पायलट की जॉब करते थे। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री indira gandhi की हत्या के बाद उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच राजीव गांधी देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री रहे हैं। इन्होंने अपने एक ही कार्यकाल में कई ऐसे कार्य किए जिसके लिए उन्हें आज भी याद किया जाता है। तो इनकी पहली उपलब्धि थी दूरसंचार की क्रांति। जी हाँ दोस्तों, राजीव गांधी ही थे जिन्होंने भारत में दूरसंचार क्रांति लाई। आज हम जिस डिजिटल इंडिया की चर्चा करते हैं उसकी संकल्पना राजीव गांधी अपने टाइम पर कर चुके थे, इसलिए उन्हें डिजिटल इंडिया का आर्किटेक्ट और सूचना तकनीक और दूरसंचार क्रांति का जनक कहा जाता है। इनकी ही पहल पर अगस्त 1984 में भारतीय दूरसंचार नेटवर्क की स्थापना के लिए सी डॉट की स्थापना हुई। इस पहल से दोस्तों शहर से लेकर गांवों तक टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क की शुरुआत हुई। जगह-जगह पीसीओ खुलने लगे, जिससे गांव की जनता भी संचार के मामले में देश दुनिया से जुड़ सकी। फिर 1986 में राजीव गांधी की पहल से ही एमटीएनएल की स्थापना हुई, जिससे कि दूरसंचार क्षेत्र में और भी प्रगति हुई थी। इनकी पांच उपलब्धियों में से दूसरी उपलब्धि वोटिंग की एज को कम करना। आपको बता दें कि पहले देश में वोट देने की उम्र सीमा 21 वर्ष थी, मगर युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी की नज़र में यह उम्र सीमा गलत थी। इसलिए 1989 में संविधान के इकसठवें संशोधन के जरिए वोट देने की उम्र सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। इस प्रकार से इन्होंने 18 वर्ष की उम्र के युवाओं को मताधिकार देकर उन्हें देश के प्रति और जिम्मेदार और सशक्त बनाने की पहल की। इनकी तीसरी उपलब्धि दोस्तों कंप्यूटर क्रांति थी। फ्रेंड्स, पहले देश में कंप्यूटर आम लोगों की पहुंच से काफी दूर था, लेकिन राजीव गांधी ने अपने वैज्ञानिक में सैम पित्रोदा के साथ मिलकर देश में कंप्यूटर क्रांति लाने की दिशा में कार्य किया। इनका मानना था कि विज्ञान और तकनीक की मदद के बिना उद्योगों का विकास नहीं हो सकता है। इन्होंने कंप्यूटर को आम लोगों की पहुंच को आसान बनाने के लिए कंप्यूटर उपकरणों पर आयात शुल्क घटना की पहल की। भारतीय railway में टिकट जारी होने की कंप्यूटरीकृत व्यवस्था भी इन्हीं पहलों की देन रही थी। हालांकि दोस्तों, राजीव गांधी के प्रधानमंत्री बनने से पहले 1970 में देश में पब्लिक सेक्टर में कंप्यूटर डिवीजन शुरू करने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स की शुरुआत हो गई थी।
और 1978 तक आईबीएम पहली कंपनी थी और बाद में दूसरी प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों ने कंप्यूटर निर्माण शुरू किया था। इनकी चौथी उपलब्धि दोस्तों navoday vidyalay खोलना था। आपको बता दें कि उस समय देश में 551 नवोदय विद्यालयों में 1.80 लाख से अधिक छात्र पढ़ाई कर रहे थे और गांव के बच्चों को भी उत्कृष्ट शिक्षा मिले, इस सोच के साथ राजीव गांधी ने जवाहर नवोदय विद्यालयों की नींव डाली थी। इनकी सरकार ने 1986 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की। इसके तहत पूरे देश में उच्च शिक्षा व्यवस्था का आधुनिकीकरण और विस्तार हुआ था। और इनकी पांचवी उपलब्धि पंचायतों को सशक्त बनाना था। दोस्तों, panchayti raj से जुड़ी संस्थाएं मजबूती से विकास कार्य कर सके, इस सोच के साथ राजीव गांधी ने देश में panchayti raj व्यवस्था को सशक्त किया। इनका मानना था कि जब तक panchayti raj व्यवस्था सशक्त नहीं होगी तब तक निचले स्तर तक लोकतंत्र नहीं पहुंच सकता है। इसलिए इन्होंने अपने कार्यकाल में panchayti raj व्यवस्था का पूरा प्रस्ताव तैयार कराया। और राजीव गांधी की सोच तब साकार की हुई जब इनकी हत्या के एक साल बाद यानी कि 1992 में संविधान में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के जरिए panchayti raj व्यवस्था का उदय हुआ, जिसमें राजीव गांधी की सरकार की ओर से तैयार चौसठवें संविधान संशोधक विधेयक के आधार पर नरसिम्हा राव सरकार ने तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक पारित कराया और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से पूरे देश में panchayti raj व्यवस्था लागू हुई, जिससे कि सभी राज्यों में पंचायतों के चुनाव कराए जाने लगे। तो दोस्तों, 21वीं सदी के भारत का निर्माण इनका प्रमुख उद्देश्य था। और आप जानते ही होंगे 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को तमिलनाडु के श्रीपेरुम्बुदूर में चुनाव प्रचार के दौरान लिट्टे के आत्मघाती हमलावरों ने बम हमले में उनकी हत्या कर दी थी और इसी कारण से 21 मई को राजीव गांधी बलिदान दिवस को आतंकवाद विरोधी दिवस यानी कि anti terrorism day के रूप में भी मनाया जाता है। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर ये वीडियो देखे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री पूरी की थी या नहीं। और अगर आप अब तक के भारत के सभी प्रधानमंत्रियों के बारे में बहुत ही विस्तार से जानकारी चाहते हैं तो आप इस वीडियो को आई बटन पर क्लिक करके जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।